एक बार की बात है, एक जंगल में एक बड़ी ही सुंदर रानी चिड़िया रहती थी। उसका नाम रानी चंचला था। वह चिड़ियों की सम्राटा थी और उनके पास एक बड़ी ही समृद्ध और खूबसूरत राज्य था। रानी चंचला का राज्य एक बड़े पेड़ के ऊपर बना हुआ था। वहां उसके चारों ओर फूलों की खुशबू फैली हुई थी और पेड़ की चायों में गुलाबी चिड़ियों की खुशबू भरी रहती थी। एक दिन एक बड़ा समुद्र आया और रानी चंचला से बोला, आपकी सुंदरता को देखकर मैं हैरान हूँ। रानी चंचला, क्या मुझे आपके राज्य में ठहरने का अनुमति मिल सकता है? रानी चंचला ने समुद्र की इच्छा को सुनकर उसे अपने राज्य में ठहरने की अनुमति दी। समुद्र ने धन्यवाद कहा और उसने अपनी आंखें बंद की। उसके बाद समुद्र में से एक छोटी सी धारा निकली और रानी चंचला के राज्य के नीचे बहने लगी। समुद्र ने रानी चंचला के राज्य में बहते हुए चिड़ियों को बताया, मैंने इस राज्य को अपना आदमी बनाया है। अब मैं यहाँ रहूंगा और इस राज्य की सुरक्षा करूंगा। रानी चंचला ने समुद्र का आभास अपने राज्य में महसूस किया और उसे धन्यवाद दिया। फिर उन्होंने अपने प्रिय बंदरों को बुलाया और उन्हें समुद्र का स्वागत करने के लिए कहा। रानी चंचला के राज्य में समुद्र को बहते हुए देखकर चिड़ियों ने अपने प्राणों की भिक्षा दी। उन्होंने समुद्र के आगमन का सम्मान किया और उसे अपने राज्य का अधिकारी बना लिया। समुद्र ने रानी चंचला के राज्य में अपने प्रियतम स्थान को बहुत ही पसंद किया और उसने वहां बहुत समय बिताया। उसने रानी चंचला के राज्य में शांति और सद्भाव की भावना को बढ़ावा दिया और चिड़ियों के बीच एक सच्चे और गहरे संबंध का निर्माण किया। इस प्रकार रानी चंचला और समुद्र के बीच मित्रता और सहयोग का रिश्ता बन गया और उनके राज्य में सुख शांति बनी रही।
Like, comment, share and subscribe my channel for cartoon video.